Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको ये सिखाऊंगा बाजू का एक बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन जो कि एक फूल की पत्ती की तरह बनता है। कपड़े से ही आप फूल पत्ती का लुक दे सकते हो बाजू के इस डिज़ाइन में। और दोस्तों बहुत आसानी से डिज़ाइन बन जाता है, बनने के बाद बहुत खूबसूरत भी लगता है। और फ्रेंड्स अगर आप सिलाई का शौक़ रखते हो, घर बैठकर सिलाई सीखना चाहते हो तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। इस स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पे कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीखते हैं कुछ नया। तो दोस्तों बाजू के इस सिंपल साधारण से डिज़ाइन को बनाने के लिए सबसे पहले आपको जैसे नॉर्मल हम बाजू की कटिंग करते हैं उस प्रकार से बाजू की आपको कटिंग कर लेनी है। जैसा कि आप देख सकते हो ये बाजू की कटिंग मैंने कर रखी है। और दूसरी बात यह है कि दोस्तों बाजू आप अपनी चॉइस से अगर थ्री फोर्थ रखना चाहते हो यानी कि पौनी बाजू रखना चाहते हो तो पौन बाजू भी रख सकते हो। अगर आप कोहनी तक की बाजू रखना चाहते हो तो कोहनी तक की बाजू भी रख सकते हो। फिलहाल जो मैं बाजू बना रहा हूँ ये कोहनी तक की बाजू है। बाजू की कटिंग करने के बाद फिर आपको क्या करना है, जैसे कि बाजू आप देख सकते हो, ठीक है। अब इस बाजू को बिल्कुल सेंटर से, ये देखिए सेंटर में मैंने क्रीज बना रखी है, या फिर आप इसे इस प्रकार से भी कट कर सकते हो। जैसे इसको मैंने ऐसे रखा, बिल्कुल सेंटर से आपने बाजू की कटिंग करनी है, ये देखें इस प्रकार से, ठीक है। बाजू की कटिंग करने के बाद अब ये बाजू के हो गए दो पीस, एक ये हो गया और एक ये हो गया। इसके बाद आपको क्या करना है, जो भी आप कंट्रास्ट करना चाहो, जो भी मैचिंग का कपड़ा यूज़ करना चाहो, इस प्रकार से देखें। जैसे कि मैंने ये रेड कलर का कपड़ा लिया है मैचिंग का, आपको इस प्रकार से स्क्वायर पीस की कटिंग करनी है। और ये जो स्क्वायर पीस है इसकी लंबाई चौड़ाई मैं आपको बताता हूँ, साढ़े तीन इंच चौड़ा और साढ़े तीन इंच लंबा आपको स्क्वायर पीस लेना है। लगभग चार पाँच पीस आपको ऐसे कट कर लें हैं। उसके बाद इस डिज़ाइन को बनाने के लिए करना क्या है, ये देखिए ये स्क्वायर पीस है, इसको पहले आपने एक बार ऐसे फोल्ड करना है, ये देखिए फोल्ड कर लिया एक बार। उसके बाद इसको आपने दूसरी बार फोल्ड करना है ऐसे, दो बार हो गया। और उसके बाद आपने इसे तीसरी बार फोल्ड करना है, ये देखिए इस प्रकार से तीन बार फोल्ड कर लिया। अब इसके बाद आपको क्या करना है, अब इसे आपने इस प्रकार से यहाँ पर रखना है बाजू के पास। ये देखिए ऊपर से आपने लगभग एक इंच छोड़ते हुए और इसमें आपको सिलाई की शुरुआत करनी है। सिलाई की शुरुआत आपको कैसे करनी है, ये जो कॉर्नर वाला हिस्सा है ये आपको रखना है ऊपर इस प्रकार से बिल्कुल सीधा, ये देखिए, और यहाँ से आपको सीधी सिलाई लगानी है। और इसके साथ साथ आपको चार पांच जितने भी आप लगाना चाहते हो लगा सकते हो। कैसे लगाने, आइए चलते हैं मशीन पर। एक मैंने लगा लिया है, इसके बाद फिर इसी प्रकार से एक बार फोल्ड करा, इसके बाद दूसरी बार फोल्ड करना है आपको, और उसके बाद आपने इसे तीसरी बार फोल्ड करना है इस प्रकार से। और फोल्ड करने के बाद इस चीज़ का आपको याद रखना है कि ये जो कॉर्नर वाला हिस्सा है आपका ऊपर की तरफ होना चाहिए, और दूरी यहाँ से आप इसमें जो गैप है एक इंच डेढ़ इंच जितना भी देना चाहो दे सकते हो।
तो इस तरह से मैंने टोटल इसमें ये चार जो है ट्रायंगल बना के लगाए हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको बाजू का दूसरा वाला पल्ला उठाना है, ये देखिए, और इसको इसके ऊपर रख लेना है इस तरह से। फिर आपको लगानी है एक सिलाई। इस सिलाई को लगाने के बाद जब आप बाजू को सीधा करोगे तो आपको कुछ ऐसा नज़र आएगा। आप सोचोगे ये क्या डिज़ाइन है। अब डिज़ाइन इसके अंदर अब बनेगा, कैसे बनेगा ये देखिए। इसको जब आप इस प्रकार से खोलोगे ना, ये देखें, ये देखें, ये आपकी एक ये जो पत्ती होती है ना फ्लावर की, रोज़ पत्ती होती है, इस प्रकार से इसका लुक आएगा। देखें इसको जब आप इस प्रकार से खोलोगे, ये देखें, इसको आपने इस प्रकार से निकालना है। ये देखिए इस प्रकार से आपकी एक लीप बन जाएगी। ये देखें, अब इसको और भी अच्छा आकर्षक लुक देने के लिए आपको क्या करना है, ये जो लीप बनी है, जो पत्ती बनी है, यहाँ पर आपको एक एक मोती लगाना है। मोती कैसे लगाना है, वो सुई धागे से आपको लगाना है, वो मैं आपको सिखाता हूँ काउंटर पर। दोस्तों एक मोती मैंने लगा लिया है, आप देख सकते हो। मोती लगाना बहुत ही आसान है, करना कुछ भी नहीं है, आपको सुई में धागा डाल लेना है और सुई में जो आपने धागा डाला है नीचे से शुरुआत करनी है। देखिए इस जगह से आपने यहाँ से शुरुआत करनी है और इस प्रकार से देखें, इसके बिल्कुल कॉर्नर पर यहाँ पर आपने इस तरह से सुई को निकालना है और बिल्कुल सेंटर में इसको रखते हुए, ये देखिए बिल्कुल सेंटर में, फिर आपने एक मोती इसके अंदर पिरो लेना है, जैसे कि मोती है, और मोती को इसके ऊपर रखते हुए फिर आपने इसमें दो तीन अच्छे मजबूत टाँके लगाने हैं, क्योंकि इसका जो अच्छा लुक है वो मोती लगाने के बाद ही आएगा। और सारे के सारे मोती आपको इस प्रकार से लगा लेने हैं। मोती सारे मैं लगा लेता हूँ एक बार, और मोती का लगाने के बाद फिर इसको बाजू को आगे फोल्ड करके इसमें हम बॉर्डर लगा लेंगे या फिर पाइपिंग लगा लेंगे, और उसके बाद इसका जो फाइनल लुक आएगा बाजू का वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स बाजू के आगे आप बॉर्डर लगा सकते हो, पाइपिंग लगा सकते हो, या फिर आप अपनी चॉइस की कोई लेस भी लगा सकते हो। इसके बाद जैसे बाजू मैंने बिल्कुल बराबर काटी थी, फिर जब आप डिज़ाइन बना लो तो उसके बाद जैसे बाजू का फ्रंट वाला आर्म होता है ना, ये वाला, इसमें आपने हल्की सी कटिंग कर लेनी है, जैसे कि मैं आपको करके दिखाता हूँ, ये देखें। तो इस प्रकार से आप देख सकते हो। ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बहुत आसान, बहुत सुंदर सा एक लीप डिज़ाइन यानी कि एक पत्ती का डिज़ाइन कैसे बनता है वो मैंने आपको सिखाया है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.